हे गाइस, आज जो देखने वाले हैं हम, जिस पोएम को देखने वाले हैं वो बड़ी ज़बरदस्त पोएम है। इस पोएम को विलियम wordsworth ने लिखा था 1799 में और ये पब्लिश हुई थी 1800, यानी कि second edition of lyrical ballads. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 1800 में लिरिकल बैलेड्स में ही ये पब्लिश होती है और बेसिकली ये है भी एक बैलेड ही, यानी ये कहानी के रूप में है। अब मैं आपको बता दूं कि ये एक ऐसी पोएम है लुसी ग्रे की जिसको हम, अ, वेरी अर्लियर क्लास से, क्लास सेकंड, थर्ड, फोर्थ एटसेट्रा में खूब पढ़ते हैं। बड़ी ज़बरदस्त पोएम है विलियम wordsworth की, एक रोमांटिक पोएट की। तो देखते हैं क्या ये एक रियल इंसिडेंट पे बेस्ड है या फिर नहीं, ये क्वेश्चन भी बनता है आपका। तो हाँ, ये एक रियल इंसिडेंट पे बेस्ड है। वो इंसिडेंट एक छोटी प्यारी सुंदर लड़की का जिसका नाम लुसी ग्रे है, अ, लुसी ग्रे बाद में रखा गया, जो कि बेसिकली मिस हो जाती है और एक स्टॉर्म में उसकी डेथ हो जाती है and she is found by the parents in the canal. मतलब एक नहर में उसको, अ, उसकी बॉडी मिलती है स्टॉर्म के, अ, बाद, अ, स्नो में ढकी हुई। तो उसी की, और ये कहाँ पे, हैलीफैक्स में, अ, हैलीफैक्स जगह है जहां पे ये इंसिडेंट टुक प्लेस किया था, यॉर्कशायर में। हम देखते हैं जरा यहाँ पे कितनी 16 स्टेंजाज हैं जो कि बेसिकली राइम बनाते हैं ए बी ए बी। कैसे शुरुआत होती है आप यहाँ पे देख सकते हैं इस पोएम में लुसी ग्रे और solitude. One more important point कि ये लुसी ग्रे लूसी पोएम्स में से एक नहीं है। लूसी पोएम्स इससे पहले लिखी गई थी और वो टोटल कितनी है, 5 पोएम्स, राइट। ये हमारी कौन सी है, लुसी ग्रे, जो कि लिरिकल बैलेड्स में आती है। सो, इसकी शुरुआत कैसे होती है आप देख सकते हैं, oft I had heard of Lucy Gray, मैंने लुसी ग्रे के बारे में सुना, and when I cross the wild I chance to see at the break of the day the solitary child. अब वो सॉलिटरी इसको क्यों कह रहा है, why she is being called the solitary, यानी अकेली लड़की। Actually no mate no comrade Lucy knew she dwelt on the wide moor, मतलब उसका कोई दोस्त वगैरह कोई भी नहीं था। और बड़ी जबरदस्त बात है कि the sweetest thing that ever grew beside a human door, यानी कि ह्यूमन डोर पे, यानी कि घर में जन्म लिया उसने, वो बड़ी ही स्वीटेस्ट थिंग थी। You yet may spy the fawn at play, यानी कि यहाँ पे उसको, uh, एक इमेजरी किसकी दी गई, फान की, uh, एक हेयर यानी खरगोश की, फान यानी हिरन का बच्चा, upon the green, but the sweet face of Lucy Gray will never more be seen. अब ये लाइन यहाँ से, आ, थोड़ी सैडिस्टिक हो जाती है, यानी इसका अगर हम टोन देखें तो वो सैड टोन है, क्योंकि यहाँ पे हम किसकी डेथ को देखते हैं, इसी लुसी ग्रे की डेथ को। क्यों नहीं देखी जाएगी, why she would, uh, she will never be seen again. Tonight will be a stormy night, बड़ी स्टॉर्मी नाइट होने वाली है। You to the town must go, तुम्हें टाउन जाना है। ये किसको कहा गया, लुसी ग्रे को। And take a lantern, lantern हाथ में लेनी है। आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर, uh, पिक्चर में यहाँ पे लेंटर्न उसके हाथ में है, दस वन, और ये लुसी ग्रे की ही फोटो हमारे पास सामने है, एक रेप्लिका है उसकी।
Take a lantern child to light your mother through the snow, snow के थ्रू होके तुम्हें मदर के पास जाना है। That father will I gladly do, 'tis scarcely afternoon, the minster clock had just struck two, यानी कि दो बजे थे और क्लॉक ने दो बजाए थे। And yonder is the moon, moon कैसा है, बिल्कुल अकेला है, योकल है, यॉन्डर है, वहाँ पे है, दूर पे है। आगे हम देखते हैं at this the father raised his hook and snapped forgot, uh, faggot bend, he plied this work and Lucy took the lantern in her hand. वो तैयार हो गई, अब उसको लेके चल पड़ी है। Not bitter the mountain row, ये यहाँ पे इमेजरी एक तरह से शो की गई, wanton stroke, her feet disperse the powdery snow. किस तरह से इमेजरी दिखाई गई है, कैसे कैसे वो पैरों से उस बर्फ को हटाती है, जो पाउडरी, uh, बर्फ है, स्नो है, that rises up like smoke, और वो स्मोक की तरह ऊपर उठता है, है ना। यहाँ पे सिमिली का, सिमिली यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच यूज की गई है। अगली लाइन में हम देखते हैं the storm came before, uh, came on before its time. जो स्टॉर्म था दैट वाज प्रोबेबल, बट वो समय से पहले आ गया, उसको उससे पहले पहुँचना था, लेकिन देखेंगे क्या वो समय से पहले पहुँच जाता है। स्टॉर्म आ गया, she wandered up and down, ऊपर गई नीचे गई, उसने काफी बचने की कोशिश की, बट गाइस देखते हैं many a hill did Lucy climb, काफी सारी क्लाइंब की उसने, लूसी ने, अ, एक तरह से हिल्स को, but never reach the town, वो टाउन में कभी पहुँच नहीं पाई। और यही सबसे सैडिस्टिक थिंग यहाँ पे है कि का मीन्स है she was never seen again, उसको कभी दोबारा देखा ही नहीं गया, का मीन्स है शी इज डेड, वो डेड हो गई। The vanished parents all that night, जो पेरेंट्स थे वो रात भर उसे ढूंढते रहे, went shouting far and wide, चिल्लाते हुए, उसे पुकारते हुए, but there was neither sound nor sight, ना तो वो देखी गई ना ही उसकी कोई, आ, आवाज हमें मिली, वॉइस मिली, साउंड मिली। To serve them for a guide, उन्हें गाइड करने के लिए कुछ भी नहीं मिला। At day break on a hill they stood, और डे ब्रेक में वो एक हिल पे रुक गए, का मतलब है वहाँ पे उनको उसकी बॉडी मिली। तो यही, अ, लाइन्स है यहाँ पे विलियम wordsworth ने लिखी। ये लुसी ग्रे एक जबरदस्त पोएम है। So guys go through it, ये लाइंस बड़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप देख सकते हैं। स्पेशली मैं कहूँगा आपको the solitary child number one, the sweetest thing that ever grew, fawn and hare की उसको एक तरह से, अ, मेजरी दी है, स्टॉर्मी नाइट है, लेंटर्न उसके हाथ में है, मिस्टर क्लॉक ने कितने टू बजाई, ऐसे क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। Not whether the mountain row, the storm came before its time, wander up and, uh, down, but never reach the town. ये लाइंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। So thank you so much guys, hope you have learned a lot. Uh, keep liking, इसको लाइक करें, इसको शेयर करें, इसको सब्सक्राइब करें। Thank you so much.